अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सोहेब, हाजिर हूँ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो है फ़र्श कच्चे करने के मुतल्लिक। बहुत ही अहम वीडियो है फ़र्श कच्चे, यानी कि घर के फ़र्श डालते वक्त आप कौन कौन सी गलतियाँ करते हैं उनको हम देखेंगे। और हमारी जो दीवारों की सेम है, अक्सर हम गलतियाँ करते हैं फ़र्श डालते वक्त, तो हमारी जो दीवारों को सेम चली जाती है, dpc का मकसद ख़त्म हो जाता है। हम कौन कौन सी गलतियाँ करते हैं फ़र्श डालते वक्त, आज की वीडियो में हम देखेंगे। वीडियो मुकम्मल देखिएगा ताकि आप लोगों को मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल सके, ताकि फ़र्श डालते वक्त आप ये गलतियां ना करें और आप लोग अपनी दीवारों में जो आप लोगों की सेम आ जाती है वो उससे आप बच सकें। तो चलें स्टार्ट करते हैं। फ़र्श डालते वक्त सबसे पहले आप लोगों ने रोड़ी डालनी होती है। रोड़ी का लेवल क्या रखना है वो भी आपको बताता हूँ। रोड़ी को डालने के बाद आप लोगों ने अच्छी तरह उसको ऊपर से कंपैक्टर की मदद से प्रेस करना है। उसके बाद अगला मरहला आता है जी, रोड़ी कितनी डालनी है और फर्श कच्चा है जो हमने वो कितना करना है। तो चलें आइए देखते हैं जी। तो हमने ये आप देख सकते हैं वाटर लेवल की मदद से हमने निशान लगाया और यहाँ से हमने आ, अपना लेवल ले लिया। ये हमारा लेवल है और अब हमारा जो फ़र्श हम करेंगे वो हमारा इस लेवल तक आएगा, रोड़े तक। और ये है जी हमारी dpc, यानी कि कच्चा है जो हमारा फ़र्श का लेवल है वो dpc से नीचे है। फ़र्श आप लोगों ने जो डालना है, अपना फ़र्श डालना है वो dpc से नीचे डालना है, ना कि dpc से ऊपर निकल जाए। आप देख सकते हैं dpc हमारा ऊपर खड़ा हुआ है और ये रोड़ा जो हमने ब्रिक का है इस लेवल तक हमारा फ़र्श कच्चा आएगा। तो याद रहे आप लोगों ने dpc से नीचे नीचे तक आप लोगों ने आप लोगों ने अपना फ़र्श है जो कंक्रीट है जो फ़र्श कच्चे करते हुए आप लोग आप लोग डालते हैं वो आप लोगों ने dpc से नीचे हिस, निचले हिस्से तक ख़त्म कर देना है, ताकि फिर आप लोग जो प्लस्तर करेंगे और टाइल लगाएंगे वो हाफ dpc तक आ जाए और ऊपर आप लोगों की हाफ dpc बच जाए, ताकि जो dpc का मकसद है वो कायम रह सके और आप लोग जो दीवारों पे आप लोगों की सेम आती है उससे बच सकें। तो इस बात का आप लोगों ने ख़ास तौर पर ख्याल रखना है। अच्छी तरह आप लोगों ने निशान लगा लेना है अपने वाटर लेवल की मदद से और उसके बाद आप लोगों ने कंक्रीट डालनी है फ़र्श के ऊपर। कंक्रीट डालने के लिए सबसे पहले आप लोगों ने अच्छी तरह तराई करनी है। तराई करने के बाद ऊपर आपने कंक्रीट शुरू करनी है। कंक्रीट की जो आप लोगों ने रेशो रखनी है वो आप लोगों ने एक दो चार रेशो को रखनी है। फ़र्श कच्चे वक्त करने वक्त आप थोड़ी कम रेशो भी रख सकते हैं, कोई मसला नहीं, लेकिन हम एक दो चार रेशो से अपना फ़र्श कच्चे कर रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं कम अज़ कम आपका दो से ढाई इंच कंक्रीट का जो माल है, यानी कि जो आपकी कंक्रीट है दो से ढाई इंच आप लोगों की रोड़ी के ऊपर आनी चाहिए, ताकि फ़र्श है जो आप लोगों का मजबूत बन सके। तो ये आप देख सकते हैं एक दो चार रेशो से हम ये कंक्रीट डाल रहे हैं। ये हमारा लेवल है, फ़र्श डालने का। इसी तरह आप लोगों ने जिस कमरे का भी लेवल निकालना है उसको बिल्कुल वाटर लेवल की मदद से लेवल निकाल के उस लेवल की मदद से आप लोगों ने कंक्रीट डालनी है ताकि आप लोगों की जो स्लोप वगैरह है वो एक तरफ ना चली जाए। स्लोप हम कमरों में नहीं रखते, आप लोग सिर्फ वाशरूम है जो वो आप लोगों का एक से डेढ़ इंच कमरों से उसकी जो आप लोगों ने कंक्रीट डालनी है एक से डेढ़ इंच डाउन रखनी है। तो आप देख सकते हैं दो से तीन इंच हम इसके ऊपर कंक्रीट डाल रहे हैं और अच्छी तरह गरमाले की मदद से, चपटी की मदद से उसको लेवल कर रहे हैं, ऊपर से प्रेस कर रहे हैं। तो इस तरह आप बड़ा नफासत से आप लोगों ने ये काम करना है। फ़र्श कच्चे करने का बहुत ही अहम ये स्टेप होता है फ़र्श कच्चे करना। काफ़ी सारे लोग इसमें गलती करते हैं, फ़र्श को dpc से ऊपर ले जाते हैं, जिससे dpc का मकसद ख़त्म हो जाता है और आप लोगों की जो सेम है वो dpc से क्रॉस करके आप लोगों की दीवारों में आ जाती है। dpc डालने का मकसद यही होता है कि आप लोगों की जो सेम है वो बुनियादों से उसको नीचे ही रखे, दीवारों में ना आने दे। अगर आप लोग dpc से ऊपर फ़र्श को ले जाएंगे तो नीचे से जो सेम है आप लोगों की मट्टी की सेम और रोड़ी ये वो, वो आपकी दीवारों में कन्वर्ट हो जाएगी। तो इस तरह आप लोगों का जो दीवारों में सेम आ जाएगी। याद रहे आप लोगों ने फ़र्श कच्चे करते वक्त इन बातों का ख्याल रखना है। तो ये आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत तरीके के साथ हम फ़र्श कच्चे कर रहे हैं। और मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट कर दूं, वीडियो को लाइक दे कर दें ताकि हमारी हौसला अफजाई हो सके। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप लाहौर में हमसे घर बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं जी। तो इस तरह आप लोगों ने ये हम एक कनाल के घर का फ़र्श कच्चे कर रहे हैं। इस तरह आप लोगों ने फ़र्दर अपना सारी जो आप लोगों की कंक्रीट है, फ़र्श है, इसको आप लोगों ने कंक्रीट डाल लेनी है ऊपर। अच्छे सफाई बिल्कुल साफ़ सुथरा काम करना है आप लोगों ने। तो ये आप देख सकते हैं खूबसूरत तरीके के साथ ऊपर गरमाला चला के सफाई की, ताकि एक चीज़ जो नफासत होती है, खूबसूरती होती है, वो भी कायम रहे, मजबूती भी कायम रहे, क्वालिटी भी कायम रहे और ख़ूबसूरती भी को को भी आप लोगों ने कायम रखना है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।